नमस्कार किसान भाईयो फार्मर बंदे यूटूब चनल में आप सभी का स्वागत है किसान भाईयो आज की वीडियो में हम तुलना करने वाले हैं सवराज 744 और महिंदरा के 575 XP के बारे में तो जो किसान भाई हमारे चनल पर पहली बार नए आए हैं तो वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बैल आइकन है उसको भी दबा ले ताकि आप तक हर वीडियो की जानकारी समय से पहुंचती रहें किसान भाईयो चलिए जान लेते हैं कौण सा ट्रेक्टर किस पर अपनी टेविडियो को ले कर भारी थारित होता है तो दोस्तों बात करते हैं दोनों है ट्रेक्टर में क्या-क्या समानताई है किसान भाईयों दोनों ट्रेक्टर आपको पाउर स्टेरिंग और मेकैनिकल में मिल जाएंगे अगर आप पाउर स्टेरिंग लेना चाहते हैं तो वह भी आपको मिल जाएगा और अगर आप मेकैनिकल लेना चाहते हैं तो वह भी आपको मिल जाएगा च करें तो आपको अगले टायर सिर्फ छे सॉलाँ के ही मिलने वाले हैं चलिए आगे बढ़ते हैं ट्रांसमिशनगी की बात करें किसान भाईयों दोनों आपको center shift gear में मिलने वाली है यानि कि जो इसका gear box है वो सिर्फ आपको center में ही मिलने वाला side shift gear आपको इसमें नहीं मिलेगा दोनों ही tractor में आपको 8 प्लस 2 की स्विधा उपलब्द होने वाली है यानि कि इसमें आपको 8 forward और 2 reverse gear मिलेंगे किसान भाईयो अगर clutch की बात करें तो आपको single वर dual clutch में दोनों ही ट्रेक्टर में सुईधा उपलब्द होगी cooling system की बात करें तो दोनों ही ट्रेक्टर में आपको water cooled के साथ आपको उपलब्द होने वाले हैं air filter की बात करें तो three stage oil bar type का filter in का होने वाला है वहीं brake देखें तो oil immersed दोनों ही ट्रेक्टर में आपको brake मिलने वाले हैं तो किसान भाईयो ये तो थी दोनों ट्रेक्टर में सेम technology की बात आप देखते हैं कि कौन सा ट्रेक्टर कहां पे भारी साबित होता है किसान भाईयो महिंद्रा 575 xp में आपको 47 hp चार सिलेंडर और 399 cc मिलने वाली है जो कि 2000 rpm पे अपनी फुल पावर जनरेट कर देता है वही 744 fe आता है 44 hp 3 सिलेंडर और 336 cc जो कि 2000 rpm पे ही अपनी फुल पावर को जनरेट कर देता है किसान भाईयो महिंद्रा की pto की बात करें तो आपको मिलने वाली है 42 hp की दमडार pto और इस ट्रेक्टर में आपको reverse pto भी मिल जाएगी वही पे अगर सवराज की बात करें तो सवराज में आपको 37 hp और reverse pto मिलने वाली है जो की 540 rpm 1000 rpm पे जनरेट कर देती है चलिए आप बात करते हैं दोनों ट्रेक्टरों की lift capacity की तो किसान भाईयो महिंद्रा ट्रेक्टर में आपको मिलने वाली है 1600 kg lift capacity वही अगर सवराज में देखें तो सवराज में मिलने वाली है आपको 1500 lift capacity दोस्तों अगर महिंद्र की speed की बात करें तो यह ट्रेक्टर कतिस दिसंबलव 25 km प्रति घंटे के हिसाब से रोड पे भाग सकता है महीं अगर हम सवराज की बात करें तो यह ट्रेक्टर 29.2 km प्रति घंटे के हिसाब से रोड पे आगे दोड सकता है तो दोस्तों अब बात क गारंटी और बुल्यकी किसान भाईयो सवराज ड्रेक्टर आपको मिलने वाला है 2000 एलिके 2000 गंटे और 2 साल की वारंटी के साथ वहीं पे महिंदर आपको मिल रहा है 6 साल की वारंटी के साथ चलिए अब इनके रेट की विवात कर लेते हैं तो किसान भाईयो 575 XP आपको मिल जाएगा 5,80,000 से लेके 6,25,000 रुपे तक वहीपे अगर हम सवराज की बात करें तो सवराज आपको मिलने वाला है 6,10,000 से लेके 6,62,000 रुपे में मिल जाएगा दोस्तों ये मूल्या हमने अपने राज्ये के हिसाब से आपको बताया है किसान भाईयो हर राज्ये का GST अलग-अलग होने के कारण ये रेट थोड़ा कम ज़्यादा हो सकती है किसान भाईयो आपने दोनों ही ट्रेक्टरों की जानकारी देखी लियोगी और ये समझ भी लिया होगा कि कौन सा ट्रेक्टर किस पे किसान भाईयो आप अगली वीडियो किस ट्रेक्टर पे देखना चाहते हैं उसके लिए कमेंट जरूर करें और मिलते हैं नए वीडियो के साथ नमस्कार